Hello everyone, welcome to GATE Academy and Unacademy. तो अभी मैं आपके सामने एक ONGC की तरफ से जो नोटिफिकेशन आया है उसके बारे में बात करूंगा, लेकिन ये जो नोटिफिकेशन है वो आपको पहले ही बता दे रहा हूँ कि ये अप्रेंटिस ट्रेनी के लिए नोटिफिकेशन है, ठीक है। तो अगर आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं ONGC के साथ तो आप इसके थ्रू आप जा सकते हैं, क्योंकि पोस्ट बहुत ज़्यादा है और और जो प्रोसेस है वो बहुत आसान है। तो इसका जो लास्ट डेट है वो है ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर 2023। तो अगर जो ऐसे बच्चे हैं जो अभी भी आ, GATE का preparation अगर नहीं कर रहे हैं या फिर GATE का preparation कर रहे हैं, टाइम हो गया है और वो चाहते हैं कि भाई उनको एक इनकम मिलती रहे, तो वो लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो अप्रेंटिस ट्रेनी का है टोटल जो पोस्ट है वो 2500 है, काफ़ी ज़्यादा पोस्ट है, लेकिन हर एक पोस्ट जो जितनी पोस्ट है वो सब इंजीनियरिंग के लिए नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ पोस्ट अकाउंट एग्जीक्यूटिव की है, कुछ डेटा एंट्री ऑपरेटर की है, ठीक है, कुछ पोस्ट यहाँ पे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की है। तो अलग अलग ब्रांचेस के हिसाब से यहाँ पर पोस्ट निकाली है, जैसे कंप्यूटर साइंस एग्जीक्यूटिव है, सिविल एग्जीक्यूटिव है, इलेक्ट्रॉनिक्स की भी है, इलेक्ट्रिकल की भी है। तो ये अलग अलग डिवीजन में निकाली गई है, जैसे नॉर्दर्न सेक्टर में निकाला गया है, यानी कि देहरादून और दिल्ली में ये दिया गया है, जोधपुर में दिया गया है, मुंबई सेक्टर के लिए भी निकाले गए हैं। तो मुंबई सेक्टर में भी आप अगर अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक एग्जीक्यूटिव की देखेंगे तो यहाँ पर सिक्स पोस्ट हैं और इंस्ट्रूमेंटेशन एग्जीक्यूटिव की यहाँ पर सात पोस्ट हैं। गोवा में आप देखना चाहें तो गोवा में हो सकती है, हज़र हजीरा में आप जाना चाहें तो यहाँ भी देखिएगा, ठीक है, उरन में आपको मिल जाएंगे। और अगर वेस्टर्न सेक्टर में जाएंगे तो वेस्टर्न सेक्टर में कैम्बे में है, बड़ौदरा में है, अंकलेश्वर में है, अहमदाबाद में पोस्ट निकाली गई है और मेहसाणा में है, ठीक है। ईस्टर्न सेक्टर में जाएंगे जोहरत है, सिलचर है, ठीक है, नज़ीरा एंड सिवासागर है। और साउथ सेक्टर में जाएंगे चेन्नई है, काकीनाडा है और राजा हुमंद्री है और कारकीकल है। यहाँ देखेंगे सेंट्रल में आएंगे तो अगरतला है, कोलकाता है, बोकारो है। तो टोटल अगर आप देखेंगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पोस्ट हैं सारे सेक्टर्स की मिलाकर, ठीक है। तो यहाँ पर पोस्ट दे रखी हैं और ये सारी की सारी जो है वो ट्रेड अप्रेंटिस की जो है वो वैकेंसी है, ये कोई परमानेंट इंजीनियरिंग की वैकेंसी नहीं है। अब बात करते हैं कि इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो मिनिमम एटीन ईयर है और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर्स है, ठीक है। इसको आप देख सकते हैं। और इसके लिए अगर आप लेना चाहेंगे, अगर इसमें आप फॉर्म इसको भरना चाहेंगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ मेरिट बेस पर आपका जो है सिलेक्शन होगा, ठीक है। अपर एज लिमिट फाइव ईयर का रिलैक्सेशन एस सी एस टी को मिल जाएगा, थ्री ईयर का ओबीसी को मिल जाएगा। और अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपको टेन ईयर का रिलैक्सेशन है, ठीक है। ये तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है ये एक बार देख लीजिएगा। अगर आप लाइब्रेरी के लिए करना चाहते हैं, लाइब्रेरी असिस्टेंट, तो टेंथ पास एग्जामिनेशन मांगा गया है। केबिन रेसर, हाउस कीपर, आप इन सबको तो भरेंगे नहीं, ठीक है। जैसे इंजीनियरिंग वाले की अगर मैं बात करूँ तो इंजीनियरिंग वाले बच्चे इसमें जैसे भरना चाहें तो वो लोग ये इसको फिल कर सकते हैं। ई एन टी एग्जीक्यूटिव को, इलेक्ट्रिकल एग्जीक्यूटिव को, इलेक्ट्रॉनिक्स, अगर आपके पास बी टेक है तो इसमें डाल सकते हैं। हालांकि इसमें डिप्लोमा भी चाहिए, ध्यान रखिएगा डिप्लोमा होना चाहिए, लेकिन अगर आपके पास बी टेक भी है तब भी आप इसमें भर सकते हैं, ठीक है। सेक्रेटरी असिस्टेंट है, स्टोर कीपर है, डेटा एंट्री है, इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है। आप किसी भी ब्रांच से ग्रेजुएशन करे हो या किसी भी डिसिप्लिन से तो आप इसको भर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह की जॉब्स हैं जिसमें आप आराम से बीटेक वाले भी आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट मैंने बता दी है ट्वेंटी ऑफ सितंबर है। तो अगर आप देखेंगे तो ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए जो इन्होंने बताया है कि qualification B A, B com, B S C, B B A, B E या बी टेक, ये अगर कुछ है तो आपको नाइन थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे, ठीक है, पर मंथ। और अगर आप डिप्लोमा अप्रेंटिस करेंगे तो आपको एट थाउजेंड, और अगर आप ट्रेड अप्रेंटिस यानी कि आईटीआई से जाएंगे, टेंथ ट्वेल्थ और आईटीआई से, तो आपको सेवन थाउजेंड पर मंथ मिलेंगे। और ये आपको जो है सिर्फ और सिर्फ एक साल का जो है वो ये ट्रेनी अप्रेंटिस रहेगा। और दूसरी बात, सिलेक्शन जो होगा वो पूरा का पूरा basis on the mark obtain in the qualify exam, यानी कि पूरा का पूरा आपका जो सिलेक्शन होगा वो होगा हमारा मेरिट बेस पर। तो ये लोग खुद आपको कॉल करके बताएंगे कि आप सेलेक्ट हुए हैं या नहीं हुए, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको ONGC की वेबसाइट पर जाना है और इस फॉर्म को जो है फिल कर देना है, ठीक है। ये तो जितनी जल्दी आप फिल करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा रहेगा, क्योंकि फर्स्ट ऑफ सितंबर से जो है वो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट है ट्वेंटी सितंबर और फाइव अक्टूबर को जो है वो आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो इन्होंने अपने जो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सेंटर भी बता रखे हैं कहाँ कहाँ जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने रीजन के हिसाब से देख लीजिएगा कि भाई कहाँ आपके लिए आसान रहेगा, वहीं पर आप इसको फिल कर सकते हैं पूरे के पूरे ट्रेड अप्रेंटिस को। तो मैं फिर एक बार रिपीट करूँगा, ये फॉर्म आप तभी भरें जब आपको लगता हो कि आप इस कैटेगरी में आ रहे हैं, आपके पास ये परफेक्ट क्वालिफिकेशन है, तब आप जाइएगा। ज़बरदस्ती आप मत भरिएगा। अगर आप को लगता है कि आप आने वाले समय में अच्छा GATE में स्कोर कर पाएंगे तो मुझे लगता है कि तो आप इसको मत भरिएगा, ठीक है, क्योंकि फिर GATE एग्जाम करीब है तो आप GATE की तैयारी करिए। जो बच्चे ऐसे हैं जिनको लगता है कि भाई अब मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, उससे अच्छा तो मैं ये एक्सपीरियंस ले लेता हूँ, वो लोग आराम से इस जॉब को फिल कर सकते हैं। उनके लिए एक अर्निंग भी हो जाएगी, प्लस साथ साथ उनको एक्सपीरियंस भी मिलेगा जिसका वो आगे यूटिलाइजेशन कर सकते हैं फर्दर अपने फ्यूचर के लिए, ठीक है। तो ऐसी और भी ट्रेड अप्रेंटिस या कोई परमानेंट जॉब या किसी PSU की जॉब जो भी आती रहेगी मैं आपको बताता रहूँगा, ताकि आप अपने जो ड्रीम है उसको चेज़ कर पाएँ और आप अपने करियर को आगे बढ़ा पाएँ, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and good luck to all of you.